नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसे कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 24 नवंबर 2024 की हिमाचल प्रदेश की आज की जो है सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हिमाचल प्रदेश कांगड़ा एयरपोर्ट विस्थापितों को अब इस फार्मूले से बंटेगा पैसा। पर्यटन व सुरक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कांगड़ा एयरपोर्ट के विस्तारीकरण की जद में आने वाले प्रभावितों को अब केसीसी बैंक और निजी बैंकों के माध्यम से मुआवजा राशि वितरित की जाएगी। इसके लिए प्रशासन ने साठ चालीस का फार्मूला तय किया है, यानी कांगड़ा एयरपोर्ट विस्थापितों के लिए जितनी भी मुआवजा राशि आएगी वह साठ चालीस के अनुपात के तहत बैंकों के माध्यम से दी जाएगी। इसी के तहत कांगड़ा बैंक को पचास करोड़ रुपए वितरण के लिए वापस दिए गए हैं। नए फार्मूले के तहत प्रदेश के सरकारी बैंक केसीसी के जरिए साठ और निजी बैंक के माध्यम से चालीस फीसदी का भुगतान किया जाएगा। देवसिद्ध के रोड के नियमित भरे जाएंगे सैंपल। तस्वीरें देख सकते हैं। उत्तरी भारत के प्रसिद्ध सिद्धपीठ बाबा बालकनाथ मंदिर की कैंटीन से रोट का सैंपल फेल होने के मामले में जिला खाद्य सुरक्षा विभाग ने प्रसाद के नियमित सैंपल भरने का फैसला लिया है। विभाग रूटीन में बाबा की नगरी में बन रहे रोट प्रसाद के सैंपल कलेक्ट कर जांच के लिए कंडाघाट लैब भेजेगा। बाबा के दरबार पहुंचने वाले श्रद्धालुओं को गुणवत्ता से भरपूर रोट प्रसाद मिले, इसके लिए यह कदम उठाया जा रहा है। प्रदेश में हर जिला में अलग होगा मानसून ब्रेक, जानिए पूरी जानकारी। स्कूलों में समर और विंटर क्लोजिंग छुट्टियों में बड़े बदलाव की तैयारी, कार्यशाला में कार्यशाला में लिए सुझाव। हिमाचल प्रदेश के सरकारी स्कूलों में समर और विंटर क्लोजिंग छुट्टियों के शेड्यूल में बड़ा बदलाव हो सकता है। हिप्पा में चल रही तीन दिवसीय वर्कशॉप वर्कशॉप में शिक्षा सचिव ने छुट्टियों के बदलाव को लेकर विस्तार से चर्चा की है। इसमें प्रतिभागियों से सुझाव भी लिए गए हैं। इसमें विंटर वेकेशन और समर वेकेशन को कम या ज़्यादा करने पर सहमति बन सकती है। हिमाचल सरकार ने बेची 1550 करोड़ की बिजली, 2100 करोड़ का है टारगेट। हिमाचल प्रदेश सरकार को प्राइवेट कंपनियों से मिलने वाली बिजली से इस बार सरकार ने ज़्यादा कमाई की है। हालांकि अभी सरकार टारगेट से दूर है, मगर पिछले साल के मुकाबले ज़्यादा बिजली बेचने से उसकी कमाई ज़रूर बढ़ गई है। कॉलेजों की रैंकिंग करने पर विचार कर रही राज्य सरकार। मुख्यमंत्री ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू ने आज सेंटर ऑफ एक्सीलेंस राजकीय डिग्री कॉलेज संजौली में पूर्व छात्र एसोसिएशन के एक कार्यक्रम की अध्यक्षता करते हुए कहा कि कॉलेज में आर्ट्स ब्लॉक, गर्ल्स हॉस्टल और पार्किंग दो वर्ष में तैयार किया जाएगा। उन्होंने कहा कि जल्द ही मैं इसका शिलान्यास करने के लिए आऊँगा। शिमला हिमाचल भाजपा के पांच गुट नड्डा, जयराम, अनुराग, बिंदल के साथ एक और धड़ा सुक्खू।
मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने आरोप लगाया कि इस समय हिमाचल प्रदेश में भाजपा के पाँच गुट बन गए हैं। इसमें भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा के अलावा जयराम ठाकुर, अनुराग अनुराग ठाकुर, डॉक्टर राजीव बिंदल के अलग अलग गुटों के अतिरिक्त एक और धड़ा बन गया है। इन गुटों में आपस में सरकार के विरोध में बयान देने की होड़ लगी हुई है। कांगड़ा तेरह दशमलव छप्पन ग्राम हेरोइन सहित अभ्यस्त नशा तस्कर गिरफ्तार। तस्वीरें देख सकते हैं। इंदौरा से न्यूज़ पुलिस जिला नूरपुर द्वारा नशे के खिलाफ चलाए गए अभियान के अंतर्गत शनिवार देर शाम पुलिस ने भारी मात्रा में कथित रूप से अभ्यस्त एक नशा तस्कर को धर दबोचा, जिस पर पहले ही आधा दर्जन से अधिक मामले दर्ज हैं तथा अब तक उससे चार लाख रुपए से अधिक की हीरोइन पकड़ी जा चुकी है। कुल्लू लग घाटी के अंतिम गाँव त्यून में चार मकान राख, अस्सी लाख की संपत्ति स्वाहा। तस्वीरें आप देख सकते हैं। जिला कुल्लू के मानगढ़ पंचायत के अंतिम गाँव त्यून में शनिवार को आग लगने से चार मकान राख हो गए। इस घटना में लगभग अस्सी लाख रुपए की संपत्ति राख हो गई। घटना की सूचना मिलने के बाद प्रशासन की टीम फौरी राहत के साथ घटनास्थल के लिए रवाना हुई। कांगड़ा आईपीएल में प्रतिभा दिखाने का आठ हिमाचली खिलाड़ी तैयार, अब धनवर्षा का इंतजार। आईपीएल के अठारहवें सीजन से पहले खिलाड़ियों की नीलामी रविवार और सोमवार को सऊदी अरब के जेद्दा में होगी। नीलामी में हिमाचल के आठ क्रिकेट खिलाड़ियों को शॉर्टलिस्ट किया गया है। इनमें हिमाचल की टीम के कप्तान ऋषि धवन, वैभव अरोड़ा, सुमित वर्मा, अर्पित गुलेरिया, मयंक डागर, दिवेश शर्मा, पंकज जसवाल और आकाश विशिष्ट के नाम शामिल हैं। इसमें दिवेश को छोड़कर अन्य खिलाड़ी किसी न किसी आईपीएल टीम का हिस्सा रहे हैं। सोलन शादी का झांसा देकर किया गर्भवती नाबालिगा ने निकला जहर जहरीला पदार्थ। सोलन जिला में एक नाबालिगा लड़की का शादी लड़की को जो है शादी का झांसा देकर यौन शोषण करने का मामला सामने आया है। एसपी गौरव सिंह ने मामले की पुष्टि करते हुए बताया कि पुलिस को शिमला से दूरभाष के माध्यम से सूचना प्राप्त हुई कि एक सतारह वर्षीय नाबालिग लड़की को जहर खुरानी की हालत में इलाज के लिए लाया गया है। सूचना पर पुलिस टीम जाँच के लिए मौके पर पहुँची। लड़की ने पुलिस के पास अपना बयान दर्ज करवाया कि करीब एक वर्ष पहले उसकी पहचान एक लड़के से हुई थी जो कि सिरमौर का रहने वाला है। उसने जो है शादी का झांसा देकर उसके साथ जो है दुष्कर्म किया। कांगड़ा नगरोटा में संदिग्ध परिस्थितियों में मिला युवक का शव, जाँच शुरू। तस्वीरें आप देख सकते हैं। पुलिस थाना नगरोटा बगवां के तहत शनिवार प्रातः बलधर रोड पर ठारू में निर्माणाधीन फोर लेन सड़क पर एक युवक का शव संदिग्ध परिस्थितियों में मिला है। मृतक की पहचान अंकुश पठानिया, छत्तीस वर्षीय पुत्र राजेश्वर सिंह, निवासी वार्ड नंबर दो नगरोटा बगवां के रूप में हुई है। घटना की सूचना मिलते ही डीएसपी कांगड़ा अंकित शर्मा व एसएचओ नगरोटा बगवां चमनलाल टीम के साथ मौके पर पहुँचे और छानबीन आरंभ कर दी। हिमाचल वेदर मौसम ने बदली करवट, लाहौल घाटी सहित अटल टनल रोहतांग में सीजन की पहली बर्फबारी, तापमान गिरा।
मौसम विभाग के पूर्वानुमान के बीच शनिवार दोपहर बाद रोहतांग सहित अन्य उच्च पर्वतीय क्षेत्रों में बर्फबारी का दौर शुरू हुआ। हिमाचल लोक निर्माण विभाग में मल्टीटास्क वर्करों का मानदेय बढ़ाया, अधिसूचना जारी। हिमाचल प्रदेश सरकार ने लोक निर्माण विभाग में नियुक्त करीब अड़तालीस सौ मल्टीटास्क वर्करों के मानदेय में पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी की है। इस संबंध में शनिवार को अतिरिक्त सचिव लोक निर्माण सुरजीत सिंह ठाकुर की ओर से अधिसूचना जारी कर दी गई है। तो दोस्तों, ये थी हिमाचल प्रदेश की आज की जो है सभी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।